हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे रियर लाइफ इंस्पिरेशनल पैरडॉक्सिस के बारे में यानि कि वास्त्विक जीवन के प्रिणा दायक विरोधावास विरोधावास क्या है? कथन जो की विरोध का अभास प्रिकट करता है ऐसे ही पाच पैरडॉक्स इसको हम समझेंगे पहला पैरडॉक्स जितना ज़्यादा किसी चीज से डड़ते हैं चीज हमें उतना ज़्यादा नहीं चाहिए दुए की जीवन में कुछ ना कुछ जरूर होता है करने से बोलने से समझने से मिलने से जोडने से दर लगता है उन चीजों से हमारा सामना बार-बार होता रहता है, लेकिन हम दर की कारण नहीं करते और एक के बाद एक छोड़ते जाते हैं, जो कि हमारी सक्सेस और ब्रोध को प्रवावित करता है, एक ऐसे ही कॉमन इसिडेंट को मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, मुझे बच्पन में य आगे, ऐसे ही कई सवाल में दिमाग में आते रहते थे और मैं सवाल नहीं पूछता था, जो कि मेरे परसनल ग्रोध के लिए अच्छा नहीं था, कई सालों के बाद मुझे हैसास हुआ कि मुझे सवाल पूछने चाहिए, पहला सवाल पूछा, टीचर ने कहा कि ये सवाल ब पर्फर्म किया आप मुझे कमेंट वाक्स में लिख कर बताएं कि आपको किस चीजों से डर लगता था और आपने उन्हें कैसे सॉल्व किया वरते हैं पैरडॉक्स नंबर टू जितना ज़्यादा हम सीखते हैं उतना ज़्यादा हमें हैसास होता है कि हम कितना कम जानते हैं सब्सक्राइब के साथ जयसे निटींग बढ़ती है हमारे सवाल बढ़ते हैं नाखिवकं की उत्तर और इस कथन को प्रमाडित करती किता आप गीता को एक बार पढ़ें जैसरी बार पढ़ें तीसरी बार पढ़ें कुछ अंतरालों में तो आप पाएंगे जैसे से आपका नॉलिज बढ़ रहा है, आपकी क्यूरिसिटी, आपकी सवाल बढ़ते जा रहे हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, पैरडॉक्स नंबर थ्री, हमारे पास जितनी ज्यादा चॉइसिस होती हैं, उतना कम हम हर एक से संतुस्ट होते हैं, इस गुरुधा बास को पैरडॉक्स ऑफ चॉइसिस भी खा जाता है, रिसर्स बताती है कि हमारे पास जितने ज्यादा ऑप्शन्स होंगे, हम अपना कम संतुस्ट होंगे, प्योरी कहती है, पैरडॉक्स ऑफ चॉइसिस पे, कि हर एक चॉइस के लिए, हम इंटर्नली एक अपॉर्चॉनिटी कॉस्ट देते हैं, जि गलतियों की तरफ उतना जादा लोग सोचते हैं कि हम पर्फेक्ट हैं, इसका मतलब ये है कि हम जितना कम गलतियां करेंगे, या करते हैं, लोगों को ऐसा महसूस होगा कि ये बंदा गलतियां कर यह नहीं रहा है, मतलब कि आप पर्फेक्ट की तरफ जाते जाएंगे, आप आपने अल्मोस्ट गल्तियों को जीरो कर दिया, क्योंकि आप फोकस कर रहे हो अपनी गल्तियों की तरफ, इमानदार हो उनकी तरफ, बहुत बारी ऐसा होता है कि गल्तियों की तरफ हमारा ध्यान नहीं रहता है, हम उसको नेगलेट करते रहते हैं, पराडॉक्स नमबर फाइफ, केवल एक कॉंस्टेंट है जो कि है बदलाव, हम सभी ने इसे मैसूस किया है, जो बदलाव को एकसेप्ट करता है, अपने आपको बदलता है, उसकी लिए सफलता के नए रास्ते को जाते हैं झाल झाल झाल